एक बार एक जंगल में एक कववा रहता था एक दिन उसे बहुत जोर की प्यास लगी वो इधार उधार बहुत देर तक घूमता रहा लेकिन उसे कहीं पानी नहीं दिखाई पड़ा घूमते घूमते उसे एक घड़ा दिखाई दिया वो उस घड़े पर जाकर बैठा लेकिन उस घड़े में बहुत थोड़ा सा पानी था तो वो सोचने लगा कि अब क्या करें फिर उसने अपनी बुद्धी लगाई और आस पास पड़े कंकर उठा उठा कर उसमें डालने लगा जैसे जैसे वो कंकर उसमें डालता गया वो पानी धीरे धीरे उपर आने लग गया फिर कववे ने पानी पिया और अपनी प्यास बुझाई इस तरह उसके मेहनत से उसकी प्यास बुझ गई